हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। बच्चों आज हम लोग स्टार्ट करेंगे ऑक्सीडेशन रिडक्शन चैप्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑक्सीडेशन नंबर। तो कॉपी और पेन निकालिए और बढ़िया से नोट्स बनाइए ऑक्सीडेशन नंबर का। तो हेडिंग लगाएँगे ऑक्सीडेशन नंबर क्या है, पहले ऑक्सीडेशन नंबर की बात करेंगे। ऑक्सीडेशन नंबर बच्चों, जो नेचर में एटम्स हैं वो जब कंबाइंड स्टेट में आते हैं तो फिर इलेक्ट्रॉन को लॉस या तो इलेक्ट्रॉन को गेन करते हैं। तो जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को लॉस करता है या गेन करता है वही उसकी ऑक्सीडेशन नंबर होती है। तो हम लोग लिखेंगे बच्चों the number of, the number of electron, the number of electron lost और gain, the number of electron lost or gained when its one atom comes in the combined state, in the combined state from, from its nature state. Nature state से कंबाइंड स्टेट में आने के लिए बच्चों is called oxidation number. हम उसे ऑक्सीडेशन नंबर बोलेंगे। जैसे बच्चों यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर HCl को हमने ले लिया। अब आप लोग जानते हैं कि HCl में क्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये शेयर्ड पेयर इलेक्ट्रॉन इसकी तरफ खींचेंगे, इसलिए इस पे माइनस वन और इस पे प्लस वन आएगा। तो जो चार्ज बच्चों यहाँ पे आया माइनस वन, यही इसकी ऑक्सीडेशन नंबर है। इस पे प्लस वन, यही इसकी ऑक्सीडेशन नंबर है। क्लोरीन की माइनस वन और हाइड्रोजन की प्लस वन ऑक्सीडेशन नंबर है। नेट ऑक्सीडेशन नंबर इसकी टोटल इस मॉलिक्यूल की जीरो है। तो हम बॉन्ड सिस्टम से भी ऑक्सीडेशन नंबर को डिटरमाइन कर लेते हैं अगर हमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पता है तो। और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ऑर्डर मैं आपको समझाई देते हैं बच्चों कि order of electro, electronegativity, order of electronegativity की बात करेंगे।
तो ऑर्डर ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बच्चों, फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा, फिर ऑक्सीजन की, फिर नाइट्रोजन और क्लोरीन की नियरली सेम होती है, फिर इसके बाद ब्रोमीन की, फिर आयोडीन की, फिर सल्फर की, फिर कार्बन की, फिर हाइड्रोजन की। इस तरीके से हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे बाद में बच्चों आती है। तो ये एक तरीके से ऑर्डर है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, समझ गए, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ऑर्डर है। और इस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के ऑर्डर से हम लोग ऑक्सीडेशन नंबर को निकाल लेंगे, अगर हमें मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चरल फार्मूला पता है तो। तो देखिए हम स्ट्रक्चरल फार्मूला कुछ के ऑक्सीडेशन नंबर निकालना आपको समझा रहा हूं बच्चों, ये याद रखना इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ऑर्डर। जैसे देखिए मैंने आप लोगों के सामने ये एग्जाम्पल रखा बच्चों, हमने कहा कि CO2 में आप कार्बन और ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी निकालिए, मतलब आप ऑक्सीडेशन नंबर निकालो with the help of bond and electronegativity. तो हम लोग इसका स्ट्रक्चर जानते हैं, ऑक्सीजन ऐसे स्ट्रक्चर इसका बनता है बच्चों, ठीक है। दो इलेक्ट्रॉन इधर खींचे, दो इधर खींचे, भाई डबल बॉन्ड का मतलब क्या हो गया, दो दो इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग हो रही है। तो दो electron oxygen, oxygen more electronegative है, अभी मैंने ऑर्डर बताया था, तो इसलिए दो इलेक्ट्रॉन इसकी तरफ से खींचे, मतलब ये इसके तो दो है ही, दो कार्बन के इस ऑक्सीजन की तरफ खींचे तो इसकी माइनस टू, इधर दो खींचे माइनस टू, इसके दो इधर खींच गए, दो इधर खींच गए तो प्लस फोर, तो इसकी ऑक्सीडेशन नंबर माइनस टू हुई, इसकी ऑक्सीडेशन नंबर माइनस टू हुई, इसकी ऑक्सीडेशन नंबर प्लस फोर हो गई, ठीक है। तो आप इसी तरीके से जैसे मान लो यहां पर H बना दिया ऐसे बच्चों, ये वाटर है। अब यहां ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऐसे खींचेगा, ये ऐसे खींचेगा, तो इधर से भी एक इलेक्ट्रॉन खींचा, क्योंकि सिंगल बॉन्ड का मतलब एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग, एक एक की शेयरिंग हो रही, एक इधर से खींचा, एक इधर से खींचा, इस पे माइनस टू आ गया, क्योंकि एक इधर से खींचा तो माइनस वन, एक इधर से खींचा तो माइनस वन, माइनस टू हो गया टोटल, इस पे प्लस वन और इस पे प्लस वन, ठीक है। तो हम लोग इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के हेल्प से ऑक्सीडेशन नंबर निकालते हैं। जैसे बच्चों एक कार्बन सब ऑक्साइड की बात कर रहे हैं, कार्बन सब ऑक्साइड में हर एक एटम की ऑक्सीडेशन नंबर आप बताओ, सी थ्री और ओ टू है बच्चों। हमने कहा तीन कार्बन है, तीनों की ऑक्सीडेशन नंबर बताओ, ऑक्सीजन की बताओ, कार्बन की बताओ। तो इसका स्ट्रक्चर बच्चों ये होता है। अब स्ट्रक्चर हम लोगों ने पढ़ा है केमिकल बॉन्डिंग में, ये इसका स्ट्रक्चर हो गया। अब देखो दो इलेक्ट्रॉन इधर खींचेंगे तो माइनस टू हो गया, क्योंकि डबल बॉन्ड का मतलब दो दो इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग। अब ये देखिए बच्चों, इसके दो तो इधर खींच जाएंगे, लेकिन इधर कार्बन कार्बन है तो इसके इधर नहीं खींचेंगे, क्योंकि सेम कार्बन कार्बन है, तो दो ही इलेक्ट्रॉन इधर खींचे तो इसकी प्लस टू ऑक्सीडेशन नंबर। इसके देखो ना इधर खींचेंगे ना इधर खींचेंगे, क्योंकि दोनों तरफ कार्बन, तो इसकी ऑक्सीडेशन नंबर जीरो हो गई।
इसके दो उधर खींचेंगे इसलिए प्लस टू और इसकी माइनस टू। इस तरीके से ये हर एक टर्म की ऑक्सीडेशन नंबर हो गई और नेट ऑक्सीडेशन नंबर निकालोगे तो इसकी जीरो आएगी। चलिए बहुत बढ़िया। इसी प्रकार से बच्चों एक और बहुत ही बढ़िया फार्मूला है बी आर थ्री और इसके बाद ओ एट। हमने कहा प्रत्येक बी आर और ऑक्सीजन सबकी ऑक्सीडेशन नंबर निकालो, तो इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे बच्चों, double bond O B R हो गया, double bond O double bond O, यहां पे B R double bond O double bond O B R double bond O double bond O double bond O. देखिए स्ट्रक्चर बन गया। अब बताइए दो इलेक्ट्रॉन इधर खींचे, दो इधर खींचे, दो इधर खींचे, और इधर खींचेंगे नहीं क्योंकि बी आर बी आर है, तो दो दो इधर, तो इसके minus two minus two minus two, और इसके दो इधर दो इधर इधर प्लस छः हो गया। इसके बच्चों इधर तो खींचेंगे नहीं, ना इधर खींचेंगे, ऊपर दो खींचेंगे नीचे दो, तो प्लस चार। इसके दो इधर दो इधर दो इधर प्लस छः, minus two minus two minus two, ये ऑक्सीडेशन नंबर आ गई। इसके प्लस छः ऑक्सीडेशन नंबर आई, इसके plus six plus six plus four, बीच वाले की प्लस फोर आ गई। इस तरीके से बच्चों हम लोग बहुत ही आसानी से ऑक्सीडेशन नंबर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के हेल्प से निकालते हैं। बाकी फार्मूला भी है, वो फार्मूला भी बताएंगे, उससे भी निकालना आपको सिखाएंगे, लेकिन पहले आप ये थोड़ा समझ लीजिएगा। जैसे मान लो हमने बच्चों कहा H two S O four में हर एक की ऑक्सीडेशन नंबर निकालो, तो इस तरीके से देखो ओ और यहां पर ऐसे स्ट्रक्चर बना दिया। अब ये हम लोगों ने केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ा है। अब बताइए बच्चों, ये इलेक्ट्रॉन एक इधर खींचा, इधर खींचा, तो इस पे माइनस टू हो गया, ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। ये ऑक्सीजन इधर से खींचेगा, इधर से खींचेगा, माइनस टू, इसका प्लस वन, क्योंकि एक इधर खींचा, एक इधर खींचा, प्लस वन। दो ऑक्सीजन खींचेगा माइनस टू, दो इधर से खींचेगा माइनस टू। अब इस सल्फर के बताइए, एक इधर खींचा, एक इधर खींचा, दो इधर खींचेंगे, दो इधर खींचेंगे, छह खींचेंगे और छह ही होते हैं, तो इसकी आ गई plus six oxidation number, plus six oxidation number आ गई। चलिए बहुत बढ़िया। तो इस तरीके से बच्चों H two S O four में हर एक की ऑक्सीडेशन नंबर को निकाल लिया। जैसे मान लो हमने कह दिया एच टू ओ टू में बताओ, ये पराक्साइड है बच्चों, तो एच ओ और ओ और एच। अब बताइए इसका इलेक्ट्रॉन इधर खींचेगा माइनस वन, इसका प्लस वन हो गया। अब देखो ये यहां पे नहीं खींचेगा, इधर से एक खींचेगा तो माइनस वन और यहां प्लस वन। तो पराक्साइड में जो ऑक्सीजन होती है उसकी ऑक्सीडेशन नंबर हमेशा माइनस वन रहती है, जो पराक्साइड होती है, क्योंकि ओ ओ के बीच में कोई अट्रैक्शन होगा नहीं, तो पराक्साइड में ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन नंबर हमेशा माइनस वन रहती है। चलिए बहुत बढ़िया। जैसे बड़ा फेमस कंपाउंड बच्चों लिख रहा हूं, एक आपके पास सी आर ओ फाइव। अब इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे तो बच्चों ऐसे बनता है, ऐसे स्ट्रक्चर। ये सब हम लोग केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ा था। ये देखो आप बताइए, ये देखिए आपस में नहीं खींचेंगे, ये भी आपस में नहीं खींचेगा, ये इधर से खींचेगा, इधर से खींचेगा, तो माइनस वन माइनस वन, ये पराक्साइड में हो गया। क्योंकि बच्चों ये ओ और ओ के बीच में जब बॉन्ड होता है तो इसको हम बोलते हैं पर ऑक्साइड, इसको परऑक्साइड बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद यहां भी एक खींचा तो माइनस वन, इधर माइनस वन, इधर दो खींचे माइनस टू, इधर दो खींचे माइनस टू, अब दो इधर खींचे, दो इधर खींचा, एक इधर, एक इधर, इधर के एक इधर, तो इसकी प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन नंबर आ गई, इस क्रोमियम की प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन नंबर आ गई। ये बॉन्ड मेथड से बच्चों बता रहा हूं ऑक्सीडेशन नंबर निकालना, ठीक है। और आप लोग जानते हो बच्चों कि फार्मूला में आप लोग कहते हो कि आ, किसी भी एटम में जितने भी एलिमेंट्स होते हैं उनकी sum, the oxidation number of all elements in a neutral molecule is a always zero, ये सम ऑफ ऑल ऑक्सीडेशन। जैसे मान लो के एम एन ओ फोर बच्चों निकाला, हमने कहा एम एन की निकालो, तो हम लोग जानते हैं कि न्यूट्रल मॉलिक्यूल है तो सबके ऑक्सीडेशन नंबर का जो सम होता है वो जीरो होगा। क्यों जीरो होगा? क्योंकि इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है। तो ये निकालने का मेथड है, बताएंगे आगे डिटेल में। एम एन की निकालना है तो एक्स मान लिया, ऑक्सीजन की माइनस टू और इसमें फोर है, इक्वल टू जीरो कर दिया, तो एक्स इक्वल टू निकाला तो प्लस बच्चों आ जाएगा कितना, सेवन, इसमें प्लस सेवन ऑक्सीडेशन नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये आप लोग ऑक्सीडेशन नंबर निकालने का रूल है और डिटेल में आप लोग नेक्स्ट वीडियो में आपको समझाएंगे कि किस तरीके से और बहुत ही कॉम्प्लिकेटिव मॉलिक्यूल के ऑक्सीडेशन नंबर को हम लोग डिटरमाइन करेंगे। कुछ के इस फार्मूले से निकालेंगे, कुछ को बॉन्ड मेथड से निकालेंगे और सारी चीज़ें हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो okay, thank you very much बच्चों, पढ़ाई करते रहो और आगे बढ़ते रहो।